जीतेंगे हम ये वादा करो कोशिस हमेसा जादा करो किसमत भी रूठे पर हिम्मत ना छूटे तुम मजबूत इतना इरादा करो नमस्कार साथियों मैं राज कुमार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने पारिवार PBR स्टडी में तो साथियों आपकी कलास शुरू हो चुकी है कच्छा दस की एंसी आटी मैथमेटिक्स तिरकोड मिती आप लोग पढ़ रहे है परसना वली आट दसम लोग दो कुश्चन आपको स्क्रिन पर नीचे दिख रहा है क्यों मैं दिख रहा है कि नहीं कोई तकलीफ किसी को कि अगर आपको इनमें साइन साथ कॉस्ट तीस साइन पेतालीस कॉस्ट यह घंचा पंचा याद नहीं है ना तो आप इन सवालों को नहीं कर पाएंगे इनका तरीका क्या है याद कैसे करेंगे बैट के रट्टू टोटा बन जाएंगे साइन तीस एक बटा दूई साइन तीस एक बटा दूई साइन तीस एक बटा दूई यह इसे नहीं करेंगे नहीं पागल गोशित हो जाएंगे इनका एक तरीका है सिस्टम है वैसे आपको करना है आपको याद हो जाएगा मैं पहले मान निकालने के बारे में साट कर थोड़ा तरीका बताऊंगा कि आप इन मानों को कैसे याद करेंगे जैसे साइन 30 कमान एक बटा दूई होता है कास 30 कमान अगर बात करें तो रूट 3 होता है इक बात करें बादू अगर त्हीं क्याद करें बाड थिकार हूँ थेखहो तो देखिए मैं बटाता हूँ जुगारले कि इंडिया में जुगारल बहुत चलता है जुगारले जुगाड से हमारे देश की सरकार चलती है ना तो जुगाड देखो świe Iss a Bajr जुगाड यह है कि पहले हमसाइन का सारा मान आपको नींपाना बताइइ ठीक है तो साइन को यहां दरज कर दीजिए यह तो बंद कर दीज इनको यहां पर आप मान रखिए, मतलब हमें 0 का मान निकलना, sign 0, फिर sign 30 का मान निकलनेंगे, sign 45 का, sign 60 का, sign 90 का, थोक रेट में निकलनेंगे एक बार में सब, ठीक है, done? अब देखना, दिल थाम के देखना, एकदम पूरा जोष जुनून के साथ, और यह चच्चा कलाच छोड़के ना जाना नहीं बहुताई मार पड़ेगी जाना मत अकर सीखना है देखो अरे सॉरी यार वैसे बोला मजाक में चलो मारेंग नहीं अब देखो समझो क्या करना है हमें नंबरिंग करना इनको देखो कितने हैं एक दो तीन चार पांच यह पांचों पांडों हैं इनके नीचे गिंती लिखना है पहले वाले के नीचे जीरो फिर वन फिर टू फिर थरी फिर फिर फोर ओके अभी सारे मान थोक रेट में इकट्था आ जाएंगे इकट्था साब आएंगे देखा पहले इस टब में गिंती लिखा दूसरे में सब को चार से भाग करो सब को चार से भाग करो अब यह मत पूछना चार से भाग कर रहे हो यह ट्रीक है याद कर लो इसो याद कर लो पहले जीरो से ले करके चार तक गिंती लिखा फिर सब को सार से भाग किया इनको हल कर लीजिए जो भी हल हो सके तो बहिया जीरो में किसी से भाग करते हैं जीरो आता है वान अपान फूर कुछ भी नहीं होगा वन अपान फूरी रहेगा यह देखिये कटे पिटेगा तो एक बटा दो आएगा कोई डाउट नहीं न देखो बाबु य आंसर आपके सामने आ गया चरन बंधन करता हुआ नीचे दिख रहाए ना तो जीरो और्गमूल हमेला क्या होता बैया जीरो होता बाबाबु वया वन अपान फूर देखो वन का वर्गमूल वन होता है फोर का टू होता यह прям हम कह सकते है इसका वन अपान टू ठीक ediyorum होता ज इसमें देखो 1 कवर्गमूल 1 हो जायगा बाबू लेकिन 2 कवर्गमूल नहीं निकलेगा पूरी तरह से तो 2 कवर्गमूल अंडरूट दो में ही रहेगा अब भी थोड़ा कमें दिख रहा है दिख रहा है पूरा ना क्यों मेरी इज्जत देखना चाहते हो बई नीचे थोड़ा सा गंदा टाइप का दिखता यह लो देख लो मेरी इज्जत भी देख लो तुम लोग चलो यह ठीक है इसमें देखो तीन का वर्गमूल नहीं निकलेगा तो रूट तीन ही रहेगा चार क lender कमान 98 eco होता है साइं 30 कंकान क्या होता बाभा एक बटावह होता है साइं 45 ans का मान बटा रूटो होता है साइन शाट I ayrंस को मान रूटाव होता है साइनसнитьक मान 1 होता है तो कितना मस्ट तरीका है न जुगार अमस्त रहेगा या नहीं करना तुम आ बिल्कुल नहीं ही रटन आया ना कुछ लोग मने मन गरिया रहे हैं साइन का तो बताए दिया कास वाला के बताए अटेन वाला के बताए भई और भी तो है ना इनके उनको भी बताता हूं चलो जब ललूलाल आ गए तो फिर दूसरे लोग काह नहीं आएंगे इसको लिख लिए जल्दी से स्क्रीन हो गया जल्दी करो अब मैं इज्जता से तोड़ी दिखाता रहा ज्यादा देर तक चलो हटा दिया na मैने ठीक है और देको सम्झो एभाई कोई स्टरों कोई सोटावरे स्क्रीन के बता दो सम्झों सम्झों सम्झीफास वाले में क्या करते हैं ने साथिओं कंस्वाले में क तो पुछ भी खरो काश वाले में भी ऐसे होता लेकिन उसमें घृंटी थोड़ा उल्टा लिखते हैं थोड़ा उल्टी बुद्धी का वह घ्र बाहल बुद्धी जीसे बोलते हैं देशी भाहस समय आज यह दोनुअ भाई भाई है एक माय बाप के लड़के हैं साइन कास ले यहां निकालेंगे ऐसे ही सब कुछ लिखेंगे जैसे उसमें लिखे थे आपको बदलना नहीं था यह मैंने थोड़ा अच्छा ज्यादा दिखाने के लिए इसमें क्या करते हैं बाबुआ इसमें नंबर वैसे जीरो से ही लिखा जाता है लेकिन उदर से लिखते हैं साइन वाले में इसरे दिखना सुरून करता हैं लिखेंगे हैं सब कुछ बैसे करेंड़ेंगे यहहाल हो जाएग उना जाएगा आपको पता है कड़ जाएगा यह तीन बटा चार कुछ नहीं होगा यह कट जाएगा वन अपान टू आजाएगा यह वन अपान फॉर ऐसे रहेगा यह जीरो हो जाएगा ठीक है ना बाबु समझ में आ रहा है ना मैं सामने से हट भी जाओं तो तुम टेंसन मतले ना एक भी पैसे का चलो ड़न अब सभी का वर्गमूल कर दो फटा फट फटा फट सभी का वर्गमूल कर दो फटा फट कर दो कर दो कर दो एक का वर्गमूल एक रूट तीन का वर्गमूल नहीं निकलेगा तो रूट तीन ही रहेगा चार का वर्गमूल निकल जाएगा दो आ जाएगा एक का वर्गमूल ए 0 होता है मिलालो sin 0 कमान 1 sorry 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 sin नहीं cos अरे वो तो तुम्हें दिखी रहा cos 0 कमान 1 cos 3 ans कमान 1 बटा रूट 2 सिधा बोलो cos 45 ans कमान 1 अपान रूट 2 cos 70 ans कमान 1 अपान 2 and cos 90 ans कमान 0 अब बोलो sin cos आ गयना बया हो तिरकोड़मिती अनुपात में sign kasi मुख है sign kasi मुख है एक परधान मंतरी है हमारे देश के एक राश्टरपती है नहीं राश्टरपती की कम बैलू होती एक परकार से उनकी ज़्यादा मतलब जरूरत नहीं पड़ती है एक परधान मंतरी जी है ग्री मंतरी है बाकी नीचे सब वो इसे लल्लू पंजू है समझ गए ना किन की बात कर रहा हूँ मैं अरे इनकी सब की नहीं तो कोई कलेम कर दो मेरे खिलाब चलो देखो समझो कहने का मेरा ये मतलब था कि साथियों तिरकोड मिती अनुपात में कुल छे अनुपात होते हैं साइन कॉष टैन और दूठीन की पतनिया होती है सब की अलग-अलग कैसे अभी देखो बता रहा हूं तो में तो साइन काश टैन होते हैं लेकिन जब साइन काश एयसा है तो टैन अपने पीछी पीछे पीछे लागा रहता है। जैसे थी की Wealth brought तेन क्या है इन दोनों को बहुत बड़ा भगत है देखो बताता हूं कैसे अब समझना आप कहोगे यह तैन वाले के लिए इतना नो टंकी बता रहो का हाँ पहले मुझे यह बताओ कि आपको साइन कॉस यह निकालना आया समझ में कि नहीं मुझे यह बताओ सब भी बताना इमानदारी से बताना बिल्कुल दिल खोल के बताना आया समझ में आया ना देखे साथियों अब आपको याद नहीं करना पड़ेगा याद करने कि मैं जुकार बताता हूं मैं जुकाड बताता हूँ तुमें 90 तक कैसे आत करोगे मैंने मिटा भी दिया कुछ लिखा भी नहीं स्क्रीन पर लेकिन अगर मैं अब तुमसे पूछूं कि बचवाई बताओ साइन पैतालीस अंस का मान कितना आया था जरा सोचो आधा मिनट साइन पैतालीस अंस का मान कितना आया था तो बाबु आपको पता है कि मैंने क्या पूछा है तुमसे साइन फुर्टी फाइब का वैलू ना एक मिनट के लिए सोचो हमने अभी कितने मान निकाले थे या फिर कितने आपको बताएं एक जीरो का बताया था एक तीस का बताया था एक पैतालीस का बताया था एक नब्बे का बताया था जीरो तीस पैतालीस साथ का भी बताया था नब्बे पांच बताया था ना तो भाईया हो जीरो से इसमें काउंटिंग करते थे आपने देखा ना पहले जीरो लिखा था पिर तीफ लिखा था पिर पैतालिफ इसाथ तो जीरो तीसरे पैतालिस यानि पैतालिस तीसरे नंबर पे आया था किस पे आया था तीफरे पे जीरो तीस पैतालिस तीसरे पे आय यह तो लिखा था कि कुछ और लिखा था आभी sign जब मान निकाला था सारा देखा था आपने तो पर क्या किया लाइस्ट में 2 का वर्गमूल अंडर उट दो होगा यानी 45 कमानिक बटर उट दो आएगा या आपके दिमाग में इतना हल हो जाना चाहिए बोलो हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा ना जैसे आप से कोई पूछा साइन 45 आप तुरंट समझ जाओ कि साइन 45 के नीचे 2 लिखा था काउंटिंग दो हो जाएगा फिर वर्गमूल निकालना होता इतना आएगा याद हो गया ऐसे अगर हम बात करने साइन 60 की साइन 60 की आप सोचो जो तीफरे पर आया था उसके नीचे दो लिखा था और जो चौथे पर आया था उसके नीचे तीन लिखा था तो यह चौथे पर आया था इसके नीचे तीन लिखा था तीन लिखके क्या किया था चार से भाग दिया था यह तुम सबको पता है उसकी बाद हमने इनका वर्गम नहीं है बिट्टा पढ़ो चाहे न पढ़ो फिर वही कहेंगे ना गुरु को दच्छिना ऐसे है स्वारी पंडिजी को दच्छिना से काम बर्मरे चाहे कन्या समझेगे ना लेकिन आप लोग दच्छिना भी दो ने देंगे यह मुसीबत है चलो ठीक है भारा पट लिख लो बात ही देखो ऐसे नहीं ऐसे नहीं बोलना चेह गंधी बात पढ़ाई करिये इमान दारी से मैं मेहनत के पढ़ा रहा हूं अब मेहनत से पढ़ो उपागु तो कमेंट के चकटर में पढ़ा देखो पंकज-कुमार मोहीत-्मनिस अनुपम और कौन का नहीं है पूनम करते जाओ उसे जैसे बोल रहे हैं ऐसे करो कोई आओ डाउट है नंबर चल रहे हैं उन पर कांटेक्ट करो लेकिन अगर कहो कि हम बात करते रहें तो पढ़ा कहां पाएंगे फिर पढ़ाई नहीं हो पाएगी ना भाई इसलिए पढ़ाई भी होती रहे मस तरीके फे चलो कि कं ESSA का आप याद करने का सिस्टंऐ कर लोगे याद करने का तरी का बता दिए उखके पांगे पांगे बटाए तेम की आप गहल कि निकालना ना बाबू तो 10-30 का मान लगे के लिए साइन 3 पैशान के दसके मान को को से भाग देते हैं यही एक तरिका। इस का है अब ही में तुम्हें सिखा दिया हूँ संतीस अंस कमान मतलब 0, 30, 45 से गिना था ना तो 0 1 2 3 4 आपे लिख था इसे इफ हैं सब को चार से बाग दिया थाना तो भाहिं इनको भी 4 से बाग दिया थे हैं ह灣 पिर सब्तको और मुला किए थाना इनका बर लोग या थाना यहनि साइन 一 Kopf two then इप शके दा शक्राइब का इंसकर के दा शक्राइब कर दा शक्राइब गडित. इएक से शक्राइबं का शल्षाएब रश्डब गाश कवरा शक्राइब माद कहीं A बटा B और नीचे C बटा D है न चाचा तो क्या करोगे पता है आई से करते हैं यानि A गुड़े D होता है और B गुड़े C होता है यह सूत रहा है याद रखना ठीक है अगर कहीं A बटा B और C बटा D रहता है तो A का गुड़ा D में होता है B का गुड़ा C में होता है यानि सबसे उपर का नीचे में और बीच बीच का तो उसी तरीका इसमें भी करेंगे सबसे उपर का सबसे नीचे में यानि 1 x 2 और यह 2 x 2 रूट 3 यह कट गया एक बटा रूट 3 बचा यानि साइन कॉस्स दोनों मिला के हल किया तो 10 कमान वान अपा रूट 3 आया इस तरह से आप 10 का कोई भीमान निकाल सकते हो बोलो निकाल लोगे कि नहीं आप मुझे कमेंट करके बताओ सभी फटाफट की 10 45 हंस का मान क्या होगा और फिर 10 60 हंस का मान क्या होगा ए इतने में काम नहीं चलने वाला GS 37 अभी बताओ चल बताओ Frage में पटापड़ बताओ सारा कमेंट आपको लिखित में रिपलाई मिलेगा सर आर आपको रिपलाई कर रहा है बई परिसान लेकिन हम आपका नामी बोलेंगे तो पढ़ा नहीं पहेंगे ना यहनी परसना वली आठ दस हम लो दो परफन फंख्या 1 से सुरू करेंगे सारे परसनों का जबाब ताबर तोड इसमें देते जाएंगे और आप फटा पट देखते जाना बताओ तयार होना सभी तयार होना च क्त्रीन पर देखो फटा फटक्त सक्रेंग पर कुश्चन आपको दिखे रा है कर आहां इनके मान निकालिए क्या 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 है साहिं600 इंट वृक्त्रीन और म VI आड़ और प्ल्छ थीश और प्लस का सूंटस थीश साइन तीस और कॉस्साथ ओके दन चलो तो साइन साथ हंस कमान क्या होगा बबू साइन साइन साथ हंस कमान क्या होगा जो कॉस्स तीस हंस कमान होता है वही साइन साइन कमान होता है रूट तीन अपान दो है न यही होता है क्या हा सही है तौरूर्ट तीन अपान दो और साइन साथ का जो होता न वही कॉस्ट इसका होता है यहीं इन दोनों के मान यहीं होते हैं अभी मैंने इंट्रोडक्शन पार्ट में यह पढ़ाया था अगर तुम्हें नहीं पता इनके मान कैसे निकालते हैं तो आप कमेंट करके बताओ इनका गुड़ा करोगे चार हो जाएगा इनका गुड़ा करोगे वन अपान फोर हो जाएगा आपको बहुत अच्छे से पता है हर हर बराबर है अंस जुड़ जाएगा ये फाइनल में फोर अपान फोर हो जाएगा इन्हें सिंप्लिफाई कर लोगे वन आ जाएगा ये क्या यहां आनोर हो गया लिख लीजिए इस्क्रेटंकर ली जिया और मैं इन को मिठाउं आपि जल्दी करिए आप से ब्सक्राइं इत्ना मोटा नहीं दिखा पूंगा है के तो स्वेस्टन मचें हलके में करके दिखाना पड़ेगा लिख लीजिये हो गया डन कोई सवाल कोई डाउट एनी कमपलेन बताओ नहीं ना इसक्रीन साथ लो चलो अगला नेक्स्ट नेक्स्ट पार्ट दिखाओ भई अगला पार्ट देखो नीचे क्या कहता है कह रहा कि 210 स्क्वाइर 45 डिग्री कुष्चन दिख रहा है इसक्रीन पे दिखाता है दिखावा फिर ते दिख रहा है ना चलो तो कह रहा है बाबु क्या कह रहा भई कह रहा कि 210 अरे 210 तो बाद में लिखेंगे पहले हम एकसर साइज तो डाल दें एकसर साइज एट पॉइंट टू अ टैंथ एंसी ए आर्टी मैथ ऐसा ही लिख दो गोंचो नहीं डन ओके समझो मेरे साथी 210 ना तैन पैतालिस दिख रहा है ना तैन पैतालिस कमान क्या होता है चनते हो साइन पैतालिस कमान एक बटा रूट दो होता है ना कॉस पैतालिस कभी एक बटा रूट दो होता है जब दोनों का बराबर होता भाग देते ना बाबू तो टैन पैतालिस कमान एक होता है और चुकि टैन पैतालिस कमान एक होता है और चुकि टैन पैतालिस कमान एक होता है लगा है तो हम प्लफ लगा देंगे अब लिखा है कॉस स्कॉायर स्कॉायर 3 plus cash square 30 के बाद में minus sine square 60 है तो minus कची न लगाएंगे और 3 sign terms कमान क्या होता है sign 60 times कमान न sign 60 कमान यह होता है under root 3 but 2 इसका भी square करेंगे बस इनको हल कर लेना है जो भी आएगा simplify करके आपका answer आपके सामने है तो साथ ही इसको हल करेंगे 2 हो जाएगा ये इसका square करेंगे 3 और नीचे 4 और ये माइनस 3 बटा 4 इसमें किसी को कोई doubt एनी question नहीं न देखो ये plus में है ये minus में है दोनों एक समान है सब कुछ तो इने हम काट सकते हैं फाइनल में दो answer लिख सकते हैं क्यों क्योंकि ये plus 3 बटा 4 है माइनस का 3 बटा 4 है ये हो गया answer जल्दी से स्क्रीन साट लिजिए नोट करिये हमारी भी थोपड़ी आनी चाहिए स्क्रीन सार्ट में चलो अरे फोटो केचन है यार किछ लिए अच्छा लग रहे नाम कि सुभाई नहाए आज चलो अगला इसका तीसरा पार्ट देखो अगला वाला ये भाई साही दिखा यार गंदा नहीं क्वेश्चन तो सभी दिखा दो कम से कम नीचे देखिए सबसे नीचे क्वेश्चन दिख रहा है बोलो हां एंसी आटी का बुग लियो ना बाबू सभी लोग कमेंट करके बताते रहना और हां इस क्लास को लाइक करना ना भूलना यार यह आपकी जिम्मेदारिया लाइक जरूर कर देना यार प्लीज और सब्सक्राइब भी कर लेना उसमें का यह जा है चलिए मैं क्वेश्चन नहीं लिखूंगा सिर्फ मान रखूंगा डारेक्टली आप ध्यान से देखना क्वेश्चन कह रहा है कॉस्पैतालीस अंस नीचे बटे में सेक्ती संस प्लस मैं अभ यभी बताया था मान निकालना कहस प्लस के मान होता एक बटा रूट दो नहीं आता मान निकालना तो कमेंट करके बताना आपको वीडियो लिंक मिल जाएगी इस के बाद में थीक है सेक्ती संस का मान देखो बाबु एक चीज मैं तुम्हें नहीं बताया क्याए था साइन का उल्टा कॉस एक होता है लिख लो और कॉस का उल्टा सेख होता है और कॉट का उल्टा कॉट होता है तो जो साइन तीस कमान होता है उसी से कॉस एक तीस कमान निकलता है और जो कॉस तीस होता है उससे सेक तीस निकलता है CAUSE 30 क्या होता है आपको पता है मैं बताया हूँ अभी सब बताया हूँ CAUSE 30 HUNSKMAN वह तो SIG क्या हो जाएगा ROOT 3 kale 2 का ULTA हो जाएगा बाबू यह CAUSE 30 का होता है CAUSE 30 का ULTA SIG 30 हो जाएगा ULTA का मतलब यह 2 उपर हो जाएगा यह चाचा नीचे आए जाएंगे बस समझ में आया ना यह बुद्धी तुम्हें लगानी पड़ेगी इसमें थोड़ी सी एक्दम छुटी सी बस तो यह हो जाएगा दुई बट्टा रूट तीन ठीक है? डन किसकी जगा पे? किसकी जगा पे? सेक्टीस की जगा पे फिर प्लस का साइन है तो प्लस लगाओगे कॉस्यक्तीस बई कॉस्यक्तीस का जानते हो क्या होता है साइन तीस जानते हो साइन तीस हंस का मान एक बटा दो होता है तो कॉस्यक्तीस हंस का मान दो बटा एक होगा दो बटा एक का मतलब दो हो जाती स्क्रीन ठीक है और पूरा क्लास एंड तक देखना बीच में छोड़ के ना राजा राजा है एक बट्टा दो ऐसे का ऐसे ही रहेगा उपर जो है अभी नीचे निप्टाएंगे इनको हम सब आपको तिर्चा मिर्चा गुडा करना आता है न आता एक नहीं वन का कि इस्कcing बल 2 में करोगे तो यह 2 रहेगा प्लस थी का सम competitors बीच करोगे तो यह हो जायगा 2 century अंडरू अर्रूस तीन हमे को दिक्कत कोई परिसानी नहीं नाore रहा से अब हमने आपको बताया था बाबू अगर ऐसा होता है कही है अभी अभी बताय form इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में सायद एक बार मैं फिर से बता दूँ तुम्हें ध्यान से देख लो इधर इधर देख लो राजा देख लो बाबू देख लो अगर A बटा B और नीचे C बटा D कहीं हो जाता है ऐसे चार तो क्या होता है पता है A का गुड़ा D में होता है B का गुड़ा C में होता है यानि A का D में B का C में याद रखना तो ऐसी स्थिति यहां पर बनी है यह A है यह B है यह C है पूरा यह D है तो A का गुड़ा D में करेंगे तो भहाया हो बाबू हो कर लो A का गुड़ा D में यह लो और फिर A का गुड़ा D में हो गया यह B है B का जगा का गुड़ा C में करेंगे यह ऐसे बनेगा ठीक है इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना No doubt, no tension चलो आगे बढ़ते हैं खटाखट हम लोग देखिए यहां पर हमें इसका मुल्टीपल पूरे में करना इसलिए कोश्ठक लगाएंगे नहीं तो यह एक में गुड़ा हो जाएगा कोश्ठक जरूर लगाना ठीक है अब इसके आगे हल कर लेते हैं जगा बची है इसमें कुछ हल वल नहीं होगा अन्डरूट लगा इसके आगे कुछ होगा नहीं लेकिन जो हो सकता है लिख देता हूं यह लोगा यह और रूटी 3 हो जाएगा वनका मल्तिपल होगा यह दो का गुड़ा जब रूट 2 में होग बबब, अन्डरूट 2 का गुड़ा जब इसमें होगा ना यह दो ऐसे ही रहेगा जैसे है पहले यही आंसर हो जाएगा इसमें और आगे कुछ नहीं हो सकता है कि हो सकता है क्या सोच के बताओ आप कुछ हो सकता है क्या हाँ हो सकता है ऐसे इसको आंसर नहीं छोड़ा जाएगा इसके आगे हो सकता है क्यों छोड़ा नहीं जाएगा उस अब ही आंसर नहीं हुआ हो, अब आगे करेंगे उसमें परमेई करण करेंगे. एक्चूली में साथियों उसमें नीचे वर्गमूल का चिन्ध लगा है, हाँ? ये तो मैं आइसे लिख दिया आंसर फरजिये में अभी आंसर नहीं, अभी इसको हằल करेंगे, हाँ? इनको क्या करें अब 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 हर का परिमयी करन करेंगे ंशेज छिती में क्या करते हैं हर का परिमयी करन करते हें उदर जगा नहीं इसलिये वहां हल नहीं हो सकते बोगत तो यहाँ पैसंगे एंडरूर्ट तीन अपानमे जो भी है लिखे लो oso Rabbit 2 न्डरूर्ड दो प्लस 2 अंडरोीट6 ठीक ला ? साथियों हरका परमैही करण का मतलब यह पूरा का पूरा जैसे है ऐसे ही लिख लेते है सिर्फ चिन जहांपे पलस है वहाँ पे माइनस या माइनस है तो पलस कर देते हैं बस तो यह पूरी कहानी ऐसे ही रहेगी यह प्लस की जगह यहां माइनस हो जाएगा बस बाकी और कुछ नहीं होगा सब ऐसे रहेगा सेम टू सेम सब का मल्टीपल करो फटा फट एक में खटा कट करो जल्दी जल्दी कर लोगे न कोई दिक्कत नहीं इनका गुड़ा इसमें कर लो आपस में देखो कितना आएगा मु नहीं लिखते हैं तो यह पूरा का पूरा यही तो रहेगा यह रहेगा आप वही ना बात यानि चिन्द वजल देते हैं उसी हर से ही उपर नीचे गुड़ा करते हैं ठीक है तो आप इनका इसमें गुड़ा कर लो भई मल्टीपल कर लोगे ना सबी कोई दिक्कत तो नहीं रहेगा अंडरूट छे माइनस ऐसे इधर भी हो जाएगा तो यह बारा हो जाएगा है ठीक है कोई दिक्कत इसमें नहीं ना कोई दिक्कत मुझे लग रहा है कि आप लोग को थोड़ा दिक्कत हो सकती है हो रहा है हां देखो बताओ एक बार पूरी कहाने सुन लीजिए कही नहीं जाना नहीं देखो समझो अगर इमानदारी समझो के अच्छा रहेगा साथियों फिर से पूरा बता रहा हूं यह यहां पर 18 रहेगा समझो थोड़ा सा बताना मुझे हां देखो कैसे यह आपकी एक नई लाइन है उपर एक लाइन हाल हुई थी यह नई लाइन थी हम साय का दो में गुड़ा होगा तो छे हो का लेकर इंडर रूट में ही रहेगा लेकिन जो यह सॉमने था न यह यहां लिख दिया जाता इसका यह मतलब होता है इसका गुड़ा नहीं होता कि बारा हो जाए Richardsね यह समझ में आ न यह चीज है तो इसी तरह से यह 2 रूट पुण हुआ है कौन सा हुआ है यह क्योंकि टू थीन का गुडा जब दो में हुआ तो यह 6 हो गया यह दो ऐसे का वैसे लिख दिया इसी तरह से साथियों रूट 3 हीं 6 हुआ तो जब 3 का गुडा 6 हुआ इं 2 जो था वैसे लिख दिया नीचे समझेट यह a plus b a minus b बोलो सूत्र बनता है ना पता है ना आपको a plus b और a minus b बनता है तो लगा दीजिए फिर दिक्कत क्या है सूत्र लिखके दिखा देता हूं तुम्हें थोड़ा इधर कॉनने पर देखिए मैंने सूत्र लिखा इसे देख लिए ध्यान से एक बार एक मज़र a plus b a minus b का सूत्र होता है a square minus b square ठीक है तो इसे समझ लिजिए यह किवल फार्मूला समझने के लिए मैंने बताया था ठीक है जो अभी अभी बीच में जुड़ा हो समझ ले question यहां से सुरू हुआ है मैंने मान जो रखे है exercise 8.2 परसन संख्या पहले का तीफरा पार्ट है सारे मान रखके मैंने यहां तक किया यहां के बाद मैंने यहां किया है ठीक है यहां करने के बाद में इसको लिखने के बाद में यह लाइन यहां चल रही है यह फर्मूला पहने और माइनस B स्कॉयर मतलब इसका होल स्कॉयर इसमें किसी को दिक्कत नहीं न ठीक है डन तो ये दो अंडरूट छे इसे यहां पर याद रखना इसमें भी दो है इसमें भी दो है तो साथी मेरे इसमें हम दो कामन ले सकते हैं अगर दो कामन लेंगे तो यह ऐसे बचेगा ठीक है इसमें दो निकल जाएगा कामन अब ये दो का होल स्कॉयर चार हो जाएगा और ये दो का इसकॉयर क्या हो जाएगा दो न आप थोड़ा सब्सक्राइब करना इसको है इतना लिखेंगे यहां तक फिर इसको लिखेंगे उसके बाद यहां फिलिखेंगे जल्दी करो इतना कर लो फिर मैं मिटाके बताता हूं कि हो गया डन चलो ठीक है देखिए जो हमारे साथ में जुड़ेगा step by step पढ़ेगा बाबू उसी को समझ में आएगा अगर आप अभी बीच में जुड़े हो न तो आप ये class खतम हो जाएगी तो फिर से class देखना तो समझ में आएगा या फिर अभी नया question बताएंगे तब वहां से समझ में आएगा लेकिन अगर तुम कहो कि हम बीच में जुड़ गए हमें सब समझ में आजाए तो नहीं समझ में आएगा इसमें step by step पढ़ोगे तब ही समझ में आएगा बीच में जुड़ने फिर नहीं आएगा चलो समझो इसकी जगह पे हम पूरा आठ लिख सकते हैं और इसकी जगह पे हम क्या लिख सकते हैं दो दूना चार चंग 24 अब ये कैसे हुआ जरा समझो हमने कहा कि इसकी जगह पे हम क्या लिख सकते हैं बाबू आठ लिख सकते हैं ऐसा क्यूं देखो होली स्कॉयर लगा है ब्रेकट बंध है इसका मतलब यह है कि इसका भी स्कॉयर है और इसका भी स्कॉयर है डीटील में समझो ठीक है तो दो का स्कॉयर चार होगा और दो का स्कॉयर अंडरूट में है तो इसका भी अंडरूट चार होगा बोलो होगा न तो यह चार ऐसे ही रहेगा इसका वर्गमूल होगा तो दो आजाएगा फाइनल में आठ होगा किसी को कोई डाउट है तो बताओ इसका यही मतलब है बोलो समझ में आया न आया न तो जो वर्गमूल के अंदर अगर ऐसा रहता है कोश्टक बंद रहता है लेकिन आधा रह जाता है यहनि अगर हम साटकट में बात करते तो जो इसका स्कॉयर हुआ चार और इसका दो चार दूना अठ है इसलिए हमने लिखा लिया लेकिन डीटियल यह है समझ गए ना तो चलें आगे बढ़ें इसमें किसी को कोई डाउट बिल्कुल कोई तकलीफ होगी तो बता दे ना मुझे कि यहां इसमें बड़ी तकलीफ है मुझे देखो भाई अब क्या करेंगे बाबु समझना यह जैसे भी है इसे ऐसे ही लिख लेंगे अंडरूट यह 6 है माइनस अंडरूट का ठारा नीचे क्या करेंगे इनको घटाएंगे 16 ठीक है इनको हम सिंप्लिफाई कर सकते हैं थोड़ा सा थोड़ा सा सिंप्लिफाई कैसे कर सकते हैं जड़ा सोचो और बताव मुझे जड़ा सोचो और बताओ सोचो बताओ हमें काम कर सकते हैं इनको काट सकते हैं अभी minus 8 है यानि यह बचेगा under root 6 minus under root 18 नीचे minus 8 लेकिन कभी भी आंसर में minus लगा कि नहीं छोड़ा जाता है यह rule होता है क्यूं होता है कैसे होता इसके बारे में आप अब ही पढ़ने लाइक नहीं हो बड़ी class में जाओगे तो बता जाएगा तो हम इस minus को हटाएंगे इसके लिए माइनस 1 से ऊपर नीचे गुड़ा करेंगे दोनों में ठीक है तो माइनस 1 से जब नीचे गुड़ा करेंगे बाबूत ही ऐसे हो जाएगा detail में बता रहा हूं समझते जाना detail में बता रहा हूं, यह लो ऐसे होगा तो नीचे का minus, जो है वो प्लस हो जाएगा minus minus और इसमें जब गुड़ा होगा तो हम जोदा यह minus का root 6 हो जाएगा और यह minus one और यह minus plus sollten यह nि 18 वाला plus हो जाएगा यह सूछा वाला मैनस हो जाएगा तो हम प्लस वाला पहले लिखते हैं इसलिए quit पहले लिख देंगे और यह अदर उडचे बाद में लिखे देंगी और यह आठ यह आपका क्या हो जाएगा फाइनल में इसका आंसर हो जाएगा इसके आगे इसमें कुछ भी हल नहीं होगा ठीक है यह उत्तर आगे आपका थर्ड पार्ट समझ में आया जो साथी पूरा कलास देखे थे सिस्टम से उन्हें अच्छे से समझ में आया होगा और जो बीच-बीच में इधर उदर जुड़ खचर-पचर करके उसे नहीं समाझ में आया होगा है दर को डाउट कोई नहीं ना आगे चले चलो ठीक है तो साथी भाई चलो आगे बढ़ते हैं इसका अगला पार्ट दिखा दिजिए चैसे पार्ट 10-45 इनको जोड़ना है तो पहले तो मुझे ये बताओ तुम सभी साइन्ती संस का मान क्या होगा फटा फटा बोलो साइन्ती संस का मान क्या होगा ये मान बैठ के रटा नहीं जाता है कुईस्चन जितना जादा लगाओगे मान रखने पड़ेंगे बार बार बीना देखे अगर मान रखोगे तुम तो याद हो जाएगा अगर तुम कहो कहम बैठ के रटें साइन्ती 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 तो चचा याद वादना हो एक को फिर तो बैठ के रटना नहीं है बस कोशिस करते रहे ना यार कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती कुछ किये विना यूहीं जय जय कार नहीं होती लारों से डर करनों का पार नहीं होती गाते रहो नाचते रहो क्या कमाल का जमाना है डान्स बोल को लोग सम्मान से देखे है कहickers भई फ्हलाणे डानसर है लोग सम्मान से देखते आगर क्लें अना नचानीया है या नचानीया अगर का मतलब नचानीया यह फो Pel infection वो हिंदी उग्लिंस थे कुष्चन स्क्रीन पे सब को दिखरा नीचे देखो हमारे यह यहां दिख रहा ना कुष्चन दिख रहा ना अरे इदा देखो ऐसे यह दिख रहा न ठीक है दिख रहा ने का चलो कहता है साइन-1-25 कमान रखो खटा जद रखो साइन तीसंस कमान एक ब्टा दो हम क्WCM कविस्चन काहें लिखें फालतू फरजी में प्लस 10 पविताली संस कमान वन होता है माइनस कोसेक तीस कमान कोसेक सथ हंस है और जो साइन साथ का होता है । उसका उल्टा कोसेक शाथ का होता है यहीनि दीन कीरण बन Math का उल्टा होगा है रूट नीचशे वाले में भी मान रखने है अभी पूरी कहानी होई है ढ़ी सब्सक्राइब उपयों ears on 고 no आज बनées म awareness प्राइब धर श्रीब मान रखो कि नीचा तीस का मावन रखो सिको बॉब जो साइन 30 का मान होता है न उससे नहीं मतलब है जो न आतरा deleted होता है तो сек 30 का मान होता है दो बटा रूट थीन अब यह मान कैसे जानते हैं इसके लिए आप इसका इंट्रोड़क्शन पर देखो का ओस्साथ हंसका मान रखना है अ एक वटाँ दो फिर प्लस है कॉट 45 अंस का मान रखना है बहिए 10 45 कॉट 45 उसका उल्टा होता है यानि वन यह मने सारे मान रख दिये हैं यह वन को हम वन अपान वन लिख लेंगे अच्छा रहेगा है ठीक है हो गया इसके नीचे भी वन लिख सकते हैं अब इनको सिर्फ हल करना है बस हल करना बहुत आस यह सब को पता है इसमें किसी को कोई मुसीबत दिक्कत नहीं हमने सब की का लसीम ले लिया अब क्या करेंगे भाई लसीम लेना तुम जानते हो ना है लसीम में इस हर से भाग करेंगे जैसे भिन का हल करते हैं वैसे ही तो लसीम आया है दो रूट तीन जब इसमें दो से भा ना रूट-3 तो यह बचा बावू रूट-3 बचाना अब जो रूट-3 बचाना उसका गुड़ा करेंगे इसके अंस में तो अरूट-3 का वन में मल्टिपल होगा अंडरूट-3 फिर प्लस का साहिने तो प्लस इस बात को याद रखना जैसे बता रहा हूं जिनको नहीं आता यह भी समझ में न वह बेसिक मायत पहले पढ़ें जीरो लेबल अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो पहले जीरो लेबल पढ़ो बावू हर रभीवार रात के नौ वजे से PBR study इलाहबा चैनल पे देखो एक एक गंटे का लाइब होता है परते एक रभीवार PBR study app में जाके basic math लेलो एक महिना के अंदर सीख जाओ पूरा ठीक है चलो अब इसमें इससे नीचे जाओ गद नहीं हो पाएगा अब 2 into under root 3 LCM आया था अब इस LCM में 1 से भाग करोगे तो यह पूरा पूरा इतना ही आएगा क्योंकि 1 से भाग देते हैं जिसमें वह उतना ही आता है तो इस पूरे का इसमें गुड़ा हो जाएगा ती हो जाएगा 2 under root 3 ठीक है इसमें कोई डाउट नहीं माइनस का चीन है माइनस लगाएंगे अब under root 3 से भाग करेंगे किसमें इसी वाले में पूरे में यह LCM है ना यह LCM है नहीं इसमें root 3 से भाग करेंगे दूरन 3 से बाग करो granddaughter 3 कर जाएगा 2 आयगा और याफ विखताद में गुडाओं का चाहरा आएगा यह अभी तक मेस कई तक उपरे में हुआ यहा बीच आप मारना बाकी है यह यह बीच आप मरीकर यह है जकित्छी लगश्य तो इसमें, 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 अभी तक हम इसमें, इसमें और इसमें थे, समझ रहे हो, इसमें, इसमें, इसमें थे, अब हम इसमें, इसमें और इसमें हल करेंगे, इन सब का जब LCM लेंगे, ए रुक के इनका भी LCM वही आएगा लेकिन LCM लिखने के पहले यहाँ जगा छोड़ के एक लाइन तब लिखते हैं यह दूए अंडर रूट 3 LCM आया ना ठीक है वही परक्रिया इसमें भी करेंगे साथियों जैसे उपर किया PCM में रूट 3 का भाग करेंगे तो preced Samara करेंगे इसमें तो दो आएगा 2 कहाि 2 गुडा करो के चार आएगा बीच में प्लफ है ठीक है दो से भाग करोले से मतलब इसमें रूट तीन बचेगा रूट थीन का कुड़ा करो रूट थीन आएगा इससे भाग करोगे इसमें एक से तो ये क्या बचेगा दू रूट तीन को कि ठीक है कोई दिक्कत इसमें नहीं ना नो प्रावलम नो डाउट चलो लिख लो पटा-पट चाप लो आगे बढ़ते हैं यह कड़ जाएगा कैसे कड़ता है अगर आपको बेसिक पड़ा होगा तो मैंने बताया कई बार एबटा बी बटा सी वाला जो भी फार्मूला बताया वह ऐसे करोगे तो आपको किलियर हो जाएगा समझते चलो यहां पर देको जो बचा इसे लिखते हैं पूरा पूरा इसे ले चलो इधर भाएं कि देखो यह प्लस का माईनस का चार है यह प्लस का तीने रूट लगया तो इसके आगे इसमें कुछ होगा नहीं है तो इनको जैसे भी हैं आप में आपक वैसे ले चलक लगंग देंगे देंगे और प्लस रूट तीन और प्लस दो अंडर रूट तीन है ठीक है हो गया डन कोई दिक्कत नहीं न अब क्या करेंगे साथियों इसमें कुछ काम हम कर सकते हैं उका कर सकते हैं आपने अगर वर्गमूल वाला पढ़ा होगा तो इसमें कुछ जुड जाएगा कौन-कौन जुड़ेगा भाई कौन-कौन जुड़ेगा जरा बता मुझे बताता हूं देखो ये अंडरूट तीन है ये भी अंडरूट तीन है दोनों वर्गमूल में अंदर में बराबर हैं इनका गुडांक दो है इनका वन है तो गुडांक गुडांक जुड़ जाता है ठीक है क्या होगा ये ये जुड़ जायेगा तो बाबू ये हो जायेगा आपका समझते चलना य हम दोनों में वर्गमूल समान है समान है ना समझना थोड़ा सा समझना बस ज्unt era entwickelt बेधिये दोनों में भी वह ही इस्तिती है। इसका भी जुड जाएगा तो यह हो जाएगा फोर प्लस और यह पूरा हो जाएगा और चाहे तो हमें काम करें इसमें इसको फोर प्लस आइफा लिखने की बजाए भाई फोर को हम उधर लिख दें कोई दिक्कत तो नहीं ना फोर को उधर क्यों लिखेंगे क्योंकि एक जैसे हो जाएगा रूट रूट वाला एक दूसर एक उपन नीचे और एक वाला उसके नीचे तो इफले इसे हम सीरियल चेंज कर देंगे जिससे हमें हल करने में आसानी हो आप इसे नहीं करोगे तब भी सही रहेगा लेकिन हाँ थोड़ा सापको कल्कुलेफन जादा करना पड़ सकता है यह थ शमया उसे जाता है इसे आसूब मान जाता घड़ित में हाँ चलो हर का परमेई करन्न करने पर सबको पता इसके बारे में परमेई करन का होता है तो यह 3 into under root 3 minus का 4 यह जैसे भी है ऐसे ही लिख देंगे धन का 4 उपर नीचे जो हर में चिन है उसका चिन पलटके यह प्लस का माइनस माइनस का प्लस करके नीचे उपर गुड़ा करेंगे कर लो multiple कोई दिक्कत नहीं ना किसी को भाई यह दोनों एक समान चिन वाले हैं यह a प्लस भी a माइनस भी वाला है ठीक है तो multiple तो तुम करी लोगे इसमें कोई दिक्कत है नहीं किसी को हम नहीं ना इनका गुड़ा जब इसमें करेंगे भाई है calculation इसमें कच्छा 10 किमेत है मैंने मान रहा हूँ कलकुलेशन है कलकुलेशन करना पड़ेगा यह दोनों चिन समान है इनमें फर्मूला बन जाएगा आपका रूट 3 यह 3 रूट 3 माइनस कर चार का होली स्कुराइर बनेगा ना दोनों समान है और यह क्या बनेगा यह प्लस भी यह माइनस भी यह तुम्हें अच्छे से पता है तो यह 3 इंटू अंडरूट 3 इसका होली स्कुराइर और माइनस का चार का होली स्कुराइर यह बन्दा आपका इनको हल कर लीजिए आगे ऊपन नीचे ले चलके इसको इधर साइड मिटा दूं कोई दिक्कत नहीं ना चलो थीक है समझ ना आप कोई दिक्कत एनी प्रॉब्लम एनी डाउट नहीं ना चलो ठीक है कि समझते चलीए बिल्कुल टेंसन मत लीजी एक भी बिल्कुल टेंसन मतले ना समस्टे चलो अब देखो भाई इसका शूत्र हम खुलेंगे सूत्र तुम सबको पता है नहीं मैं दिखा देता हूं यहां फार्मूला लिख लो नीचे दिखा रहा हूं पिए माइनस बीका हो मजने के लिए लिखा हूँ बस नहीं तो लोग इसके बाद इसको लिख लें असा मत करना यह सूत्र है याद रखना सिर्फ और सिर्फ यह क्या है सूत्र है इसे याद रहना चाहिए अब इसी फर्मूला में इसको open करेंगे a का square होता है तो a का square की जगा पर हम 3 root 3 का whole square करेंगे ठीक है पुलस b का square होता है तो हमारे में b की जगा पर 4 है इफ लिए हम 4 का square करेंगे माइनस का 2a भी होता है तो माइनस का 2 लिखेंगे a की जगा पर यह मान रिखेंगे और b की जगा पर 4 है तो 4 लिखेंगे कोई दिक्कत नहीं किसी को कोई डाउट है तो बता देना बिल्कुल भी हरान मत हो ना ठीक है नीचे अब a का square माइनस b का square तो देखो बाबु यहां से समझ लो अगर हम इसका square करेंगे तो आपको पता है ना तीन का square नो हो जाएगा और रूट तीन का square तीन होता है फाइनल में 27 आएगा कितना आएगा 20 का से बनाएगा ना कि नहीं हाँ 20 से बनाएगा माइनस चार का whole square करोगे तो 16 आएगा आगे बढ़ो इनका whole square करो फिर वही मिल रहा है नो तरीक 27 और धन यह 16 और माइनस यहां देखो दूई चवकाथ आठ हो गया तीन जो है वो इसमें छूपा रहेगा यह देखो दूई चवकाथ और तरीक 24 यह हो जाएगा 24 अंडरूट तीन नीचे क्या हो जाएगा इसमें से गटा लो भाई देखो जो परेसान है ना बाबू कि आ नहीं रहा है यह कच्छा 10 कि मैथ है अगर आपको basic नहीं आती ना यार तो पहले zero level सीख लो बाबू क्योंकि इससे जादा basic हम इसमें नहीं पढ़ा सकते हैं यह high school कि मैथ आप पहले आप जा करके कच्छा 6,7,8 कि मैथ पढ़ो अगर यह नहीं समझ में आ रहा है समझने की कोसिस करो मैं बता तो पूरा रहा हूं लेकिन जो परेसान है उनके लिए देखो समझो अब यह दोनों जुड़ेगा साच्छा 13 के तीन दू एक तीन एक चार माइनस यह 24 और य और यह 11 कि इसमें अब और आगे कुछ नहीं हो सकता कोई गुंजाइफ नहीं है इसलिए यह क्या है अंसर है जितना गिर सकता था मैंने इसे गिराया पटका फेंका लेकिन लाश्ट में यहीं तक गया लिख लिजिए स्क्रीन साथ ले लिजिए वीडियो को रोंक करके लिखिए कोई डाउट है तो बताइए अगला प्रसन देखेंगे उसके पहले जो भी साथ ही अभी अगर हमें यूटूब पे सब्सक्राइब नहीं किये तो पीवीर स्टड़ी को सब्सक्राइब करें फेस पीडिये बाले में कितना पार्ड ता चार पार्ड तो मैंने करवादिय अच्छा रहेंगा? कई तो घर से कर लेना अच्छा रहेगा यह होम कर लेना यार भाई कर लोगे की नहीं जैसे सब कर वाये हूंँ इसको होम इर कर ले na जिससे कि तुम्हें अगर नो टोट कर रहे हो दिक्कत ना हो ठीक है हो गया तो यह होमर कर लोगे ना यह भाग चले आगे ठीक है तो अगला कुश्चन देखिए दूसरा कुश्चन आपके सामने स्क्रिन पर है ध्यान से देखिए और पूरा इंड तक देखना बहुत ही आसान है साथियों यह कह रहा है कि सही बिकल्प चुनिए इस्क्रिन पर देखिए या फिर काक्षा 10 की NCRT किताब खोल लीजिए एकसरसाइज 8.2 कहरा है सही बिकल्प चुनिए अपने बिकल्प का आउचित दीजिए है ना मतलब नीचे दिये गए जो आप्सन है उनमें से आपको जो करेक्ट आप्सन है उन्हें सेलेक्ट करने है ठीक है और करेक्ट आप्सन में से इनका आउचित देने का मतलब यह है कि इसमें चार आप्सन दिये गए हैं इसका कौन सा आप्सन सही है यह बताना है ध्यान देना इसके देखिए मैं आप्सन भी स्क्रीन पर आपको दिखा दिया हूं नीचे आप्सन दिखराना चार A B C D लिखा है न तो इनको हाल करना है जो फर्स्ट कुश्चन है उसमें से A यानि साइन साथ हाएगा या B C C 1060 या साइन साइन थीस आए यह बताना है तो चलिए कर लेते हैं ध्यान से देखना और कलास को पूरा इंड तक देखना बहुत यह प्यार से देखना थीक है तो साथी मेरे question number second है यह second का पहला part है पहला part क्या कहता जरा देखना आया कह रहा है two ten thons क्यों यहीं कह रहा है न two ten thons और one plus 10 square 30 इसको क्या करना है हल करना है यानि आपको सारे मान रख देने हैं और निकाल लेना है अब हम इन सब के मान रख के इनको हल करेंगे और question screen से हटा देंगे ठीक है जब यह हल हो जाएगा तो question आपको फिर से दिखाया जाएगा चलिए हल करते हैं ध्यान दीजिए साथी मेरे 10-30 अंस कमान आपको सब को पता है 10-30 अंस कमान एक वाटा रूट तीन होता है होता है न यह मैंने रख दिया 10-30 नीचे 1 है 1 प्लस यह 10 square 30 है तो 10-30 कमान जो है उसको रख के उसका square करेंगे ठीक है इसमें किसी को कोई डाउट नहीं देखना आगे देखना बस बिल्कुल टैंसर मदले ना आप एक भी पैसे का हाँ चलो अब क्या करेंगे जरा समझते जाओ इनका उपर मल्टीपल कर लेंगे ति यह दूई बटा अंडरूट क्या बनेगा एक बटा रूट तीन बन जाएगा ना उपर मल्टीपल करके देखो दूई बटा रूट तीन ठीक है नीचे का देखना यह वन का वनी रहेगा प्लस इसका square का मतलब है एक बटा तीन इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं होने चाहिए है ना अब नीचे वन कितना कर लोगे इसके बाद यहां आ जाना इधर साइड में साथियों इसको ऐसे ही लिख देंगे दूबटा रूट तीन जो जैसे हैं इसमें कुछ नहीं करना है इनका क्राश मल्टीपल करो यह हो जायगा 3 कम 3 और 1150 यानी यह जायगा नीचे क्या तीन प्लस ऑन और नीचे 3 एकम 3 ठीक है हलकर लिजिये दूइ बटा अंडरूट 3 नीचे हो जायगा 3 एक 4 बटा तीन इसमें कोई दिक्कत नहीं, नहीं न, उपर का उपर गुड़ा नीचे का नीचे, यह अच्छे जानते हो तुम, इसमें कुछ कटे पिटेगा, बिल्कुल इसमें कट सकता है, आप देखो तो रूट तीन रूट तीन कट जाएगा, लेकिन आप का होगा रूट तीन कहा है, इधर कर लेता हूं कोई दिक्कत नहीं है यह मैं घेरा था जो मिठा देता हूं इसका काम खतम होंके आप समझ गए मैं जो कहना चाहता था लगत है ठीक है तो उपर तीन बचा है नीचे दो इंक्टु अंडरूर्ट तीन बचा है क्यों यही तो बचा है न तो ठीक है उपर 3 बचाया, नीचे 2 अंडरूट 3 बचाया कोई दिक्कत इतने में? नहीं, कोई प्रोबलम नहीं, ठीक है आप देखो यहां पर समझो बाबू, थोड़ा सा आप लोग समझो थोड़ा सा यह समझना है कि हम अंडरूट नीचे लगा के आंसर नहीं लिख सकते हैं हमेशा इसका परमेई करण करके वर्गमूल हटा दिया जाता है तो अंडरूट तीन गुड़ा अंडरूट तीन हम लिख सकते हैं कहां तीन की जगा पर तुम्हें पता है कि नहीं देखो हमें समझो यह अंडरूट तीन गुड़ा अंडरूट तीन का मतलब होता अंडरूट नौ उता है कि नहीं और भाईज आप नौक अवर्गमूल 3 होता ना बाबू अब बोलो मुझे क्या जैसा लिख सकता हूं या नहीं हाह नहीं भोलो पटा-पट बोलो क्या मैं तीन को अब यह क्या होगा कट जाएगा क्या कट जाएगा काड़ केदेखो कुछ कटेगा कि नहीं इस घाट जाएगा क्या य्जरूटतीन से रूट crystals pen अंडरूट टीन बटा दो बचेगा अंडरूट पड़ा तीन किसका मानहे बटा अंडरूट टीन बटा दो किसका मानहे तिर्कोडमितीयन उपात में النhat में कि sound by साइन 30 का है? ah सउन автом साइन 55 का है चलो question देखो screen पीज़ा देखा बई question एक मेनेट रुकाना question अगला देखाओ जो है देखो दुसरा question दिख रहा है option देखो इधर साइड में, option देखो हमें मद देखो, option देखो बस sign 60 है option में cost 30 कहीं नहीं है, cost 60 है cost 60 कमाद तो होता नहीं है यानि साइन साथ इसका सही अंसर हो जाएगा आपसन नंबर ए ठीक है क्या हो जाएगा साइन साथ बोलो हो जाएगा कि नहीं क्या हो जाएगा बाबू साइन साइन साथ हो जाएगा यानि हम कह सकते हैं बराबर क्या साइन साइन साथ यानि यह साइन साट का मान है रूट तिन बटा दो थीक है तो हम कह सकते हैं आप सन नंबर एस ही था कौन सही था ये इसका आउचित्त हो गया जो यह आउचित्त पूछा था थीक है कोई डाउट किसी को कोई परिसानी नहीं ना कोई सवाल तो बताओ निसंग कोछ बताओ हो गया आगे बढ़ें चलिए अगला नेक्स्ट कुश्चन आप देखना हम अगला कुश्चन पर चलें ठीक अगला देखो इसको अटा देता हूं लिख लो इसक्रीन साथ ले लिख लीजिए मैं स्क्रीन कुछ सिकंड के लिए खाली छोड़ दे रहा हूं जल्दी करिये फटाफट दन चलो अगला नेक्स्ट कुश्चन देखो इसका अगला पार्ट देखो इसमें कई पार्ट है कि दूसरा पार्ट का कुश्चन देखे स्क्रीन पर आपके सामने है क्या कह रहा है जरा ध्यान से देखना इसमें भी वही करना जैसे पहले में करना था साथी मेरे चारा ओप्शन दिये गए हैं कच्छा दस की अन्सी आर्ट आप पढ़ रहे हैं मैथमेटिक्स एकसर देख भी देता हूं कुश्चन आप लोगों को परिसानी है तो 1-10² 45 और नीचे दिया है 1 पुलस यह 10² 45 इसको हल करना है और नीचे जो आपसन दिये हैं पहला आपसन ए है 1090, B है 1, C है 1045 और D है 0 आप लोग मुझे बताव इसमें से कौन सा आपसन साही हो सकता है जरा सोच की बताव एक बार चलो फटा फट देखते हैं बहुत आसान है मेरे भाई 1045 और 1 होता है यानि 1 का होली स्क्वाइर हो जाएगा नीचे 1 प्लस 1045 यानि वही फिर से 1 का स्क्वाइर कोई दिक्कत नहीं है डॉंट वरी यह 1-1 अपान 1 प्लस 1 इसमें भी किसी को कोई मुसीबत नहीं 1-1 जाएगा 0 1-1 जूड़ेगा 2 ठीक है फाइनल में 0 आएगा आपको पता इसमें आप संडी 0 दिया है न यानि हम कह सकते हमारा आप संडी करेक्ट है कौन सा है डी नंबर आप संड करेक्ट है लिख लीजिए इसक्रीन साट ले लिजिए जल्दी से वीडियो को रों के दिया तीसरा भाग देखी तिसरा भाग क्या कह रहा है देखो इस्क्रीन पे लिखाया थयान दीजिए कि नहीं साइन टू ए कि बरावर अप लका 50 के जीरो के यह 30 प्राइब कि यह 25 प्राइब दिग्री के इस तरह के प्रसनों को साथ ही मेरे option से हल किया जाता है मतल लेकिन कब बराबर है किसके लिए बराबर है सबके लिए तो बराबर होगा नहीं यह हमें खोजना है तो चलिए देख लेते हैं फिर काहे को दिक्कत तीसरा पार्ट देख लो साइन टू एक्वल क्या है टू साइन ए समझना बाई बहुत ही प्यार से समझना बाबू हां चलो अप्शन नमबर ए से ठीक है यहां पर हम लिख लेंगे चाहे तो लिख लो पहला जीरो से मतलब जीरो रखेंगे या फिर ऐसे ब्रेकट में यह भी लिख सकते हो ए बराबर जीरो रखने पर मतलब हमें यह देखना है कि किस कोण पर यह दोनों इस तरह से बराबर हो सकते हैं ठीक है तो यह चेक करना है तो जहां जहां पर ए है वहां वहां पर हम क्या रखे रखेंगे बाई वहाँ पर रखेंगे 0 तो रख लो बाबू यह हो जाएगा sin 2a 2a का मतलब दो गुड़ा 0 ठीक है इसमें कोई डाउट नहीं equal to sin a a की जगह पर 0 यानि sin कितना 0 ठीक है हम कह सकते हैं कि sin 0 कमान आपको यहाँ पर एक परकार से बताना है जासे ठीक है तो 2 का मल्टिपल 0 में ती हो जाएगा sin सुनने और यह हो जाएगा 2 sin सुनने sin 0 अंस कमान 0 होता है आप सबको पता है इसमें किसी को को डाउट नहीं sin 0 अंस कमान 0 होता है इधर 2 ऐसे रहेगा इस sin 0 कमान भी क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा फाइनल में 0 बराबर 0 यानि 2 बराबर है दोनों बराबर है तो हम कह सकते हैं आपसं नंबर यह सही है इन परिष्थितियों के लिए आपसं नंबर यह सही है यानि 0 डिगरी के कौन पर साइंट 2 अ बराबर 2 sin 0 हो सकता है लेकिन आप कहोगे इसमें तो कुछ हाल नहीं निकला आप तो एक कैंसे बताया दिया नहीं तीसरा भी नहीं सही है कर के देखरो सब सही नहीं सिर्फ एक है सही है चलो दूसरा भी करके बिखा देता हूं लिख लिए जी आपसन नमबर आपका ए फिलहाल करेक्ट हो गया यह सही है इसमें चार आपसन है ना चलो हमें एक और करके दिखा देते हैं बी तीफ रखके देखते हैं क्या ऐसा होता है चलो वह भी करके मैं आपको दिखा देता हूं आपसन नमबर बी से ध्यान देना बहुत ही गौर से देखना लेकिन यह जबकि होगा नहीं अंसर आ गया लेकिन आपको थोड़ा सा डाउट न रहे इसलिए हमें इसको भी करना पड़ रहा है तो लिख लो चाहे तो ऐसे बी 30 से बतलब हम क्या करेंगे यहां पर एक जगा पर तीफ रखेंगे ठीक है तो यह हो जाएगा बाबू साइन 2 इंटू एक जगा पर 30 इकवल 2 साइन एक जगा पर 30 हम सबको पता इनका मल्टीपल होगा तो साइन साइट हो जाएगा इकवल यह टू साइन 30 कि इसमें कोई बदलाव नहीं होगा साइन साइन साथ हंसकमान आप सबको पता है विश सू भिख्यात है अंडरू तीन बटा दो यह दो गुड़ा साइ 20 günि उन्म का महता दो बहुगे इस नहीं बड़ाशे दो यह दो तुम सबको पता इकट जाएगा गथा उठे बता दो यह आपका हो गयां थर्ड फाट इसमें का एक और पार्ट हो भी देख् सोथा आगया जन्य पार्ट फटाफट अगला पार्ट भी ऐसे ही कर नबाभू पटापट ऐसे कर लो इससे मैं कितने पार्ट है टोटल चारी पार्ट है ठीक है चार ही पार्ट है चलो हो गया question पढ़िए चवथा पार्ट में क्या कह रहा है इसमें भी ऐसे ही करना है option आपको चार दिये गए है वही जो इसमें दिये गए थे इनको भी simple में ऐसे रखना है और simple में कर लेना है ठीक है कोई दिक्कत ही नहीं है चलो नो प्रॉब्लम करेड़ 2 10 30 अपान 1-10 क्या स्कॉर 30 यह करना है न बहुत आसान है अब इसको भी बताऊं क्या बताई देता हूं चलो क्या को यह है न 2 10 30 नीचे क्या है अब साथी 1-10 स्कॉर 30 देखो थोड़ा अपना भी बुद्धी लगाओ यह नहीं कि मैं लिखता जाओ तुम छापते जाओ थोड़ा अपना भी बुद्धी लगाओ चलो 2 x 10 30 कमान होता है 1 अपना रूट 3 यह तुम्हें याद रहना चाहिए मान मैं बार बार पढ़ाता हूं इसलिए हमें याद होगे बाकी इसको बैटके हम रटे नहीं है ठिक है 1-10 30 कमान रूट 3 और इसका स्कॉर है इसका स्कॉर इसका स्कॉर ठिक है अब नीचे क्योंकि इसका होली स्कॉर होगा आप जानते हो बेसी कितना आपको आता है नीचे दिख रहा है यह दूइबटा अंडर रूट 3 साथी मेरे इसका गुड़ा होगा 3-1 अपान 3 भिन हल करना तुम्हें आता है इतना बच्चा तो हो नहीं तुम तो यह हो जाएगा सब्सक्राइब यह बचाए तो यह तो 2 का घया टूबचा क्या बचतों कुछा कि यह इसा बच्क बचते हैं को की दिकत किसी को नहीं न एसा लिख सकता हूं ठीच को फाइनल में अंडरूर्ट तीन बचेगा अंडरूर्ट तीन अगर दिये गया option देखो तो 10,60 कमान होता है होता है इसमें देख लो किसका होता है बता होता है न तो आप कह सकते हो क्या यह 10,60 क्या है 10,60 अगर option की बात करें तो option number C सही है कौन सही है C number इस तरह से साथी मेरे तो लगेगा थोड़ा बहुत मैं सामने से डोलता रहता हूं जिसे जो बच्चा पीछे वाला लिख रहा है वो उसे देख सके फिर मैं इधर आ गया इधर वाला भी ओ देख सके एक जगा मैं कभी भी जामनी होता हूं मैं हल्ट हटता रहता हूं हीलता रहता हूं जिसे तु कि अब मैं लड़क्यों की तरह ऐसे दर नहीं करूंगा है चलो हो गया है तो इस तरह से आपका यह कोश्चन हो गया सभी साथ ही अगला कोश्चन देखेंगे लेकिन उसके पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और बेल आइकन प्रेस करेंगे और पीवियार स्टडी फेस्बुक पेज को जरूर फालो करेंगे क्योंकि फेस्बुक पर मैं सारी कला से सिस्टम से दो दो घंटे की देने वाला हूं बहुत जल्दी ठीक है चली आगला कोश्चन पर देखते हैं बहुत ध्यान से देखना जाना नहीं कहीं चलो देखो बाबु कोश्चन कह रहा ह और 10 a-b equal 1 upon root 3 और 0 is यहाँ पे थोड़ा सा condition है 0 is greater than a plus b यानि कहने का मतलब यह है sorry 0 is greater than नहीं यानि a plus b is greater than 0 यानि जो a plus b का मान है वो 0 से बड़ा होगा और इसमें condition और है लेकिन इस का मान 90 के बराबर या 90 से छोटा होगा ताते पर यह है कि one से लेकर के 90 तक ही a plus b का मान हो सकता है इससे ना छोटा हो सकता ना बड़ा हो सकता है इसका यहीं मतलब है इसमें condition और है कि a greater than b यानि a का जो मान आएगा वो b से बड़ा होगा इन सभी सर्तों के साथ कह रहा है कि a और b दोनों का मान ग्याद कीजिए ठीक है बहुत आसान है यह जो सर्ते दी गई है नीचे इससे कोई जादा आपका मतलब नहीं है यह फालतू दी गई है आपको confuse करने के लिए ठीक है तो जो दिया है दोनों को लेंगे और answer ले 10 a plus b equal under root 3 यह दिया है मैंने इसको लिख दिया अब हम इसको हल करेंगे तो 10 a plus b equal यह 10 60 hans कमान है आप सबको पता है 10 60 hans कमान है under root 3 हां मालूम है इधर साइड में question है इस वज़ा फे थोड़ा सा आपके लिए छुपा रहा है हां तो इसको मैं यहां लिख देता हूं नीचे कर देता हूं यह लो चलो डन ठीक है आप समझते चलो पूरा अंत तक देखना प्यार से यहां से भाई 10 से 10 कैंसिल कर सकते हैं यहनि हम कह सकते हैं कि a plus b equal 60 हैगा equation number 1 इसमें किसी को कोई डाउट नहीं a plus b equal क्या आ गया 60 आ गया ठीक है अब दिया है में एक चीज और दिया है आपको अगर आप ध्यान दीजिए तो दिया है 10 a-b क्या दिया है 10 a-b equal 1 upon root 3 भी दिया है दिया है न 1 upon root 3 तो क्या करेंगे हम यह 10 a-b 1 upon root 3 की जगा पर हम लिख सकते हैं 10 30 हंस क्योंकि जो 10 30 का मान होता 1 upon root 3 होता है यहां से 10 से 10 cancel हो जाएगा भाई तो a-b बराबर आएगा क्या 30 अंस आएगा यह equation number second हो गया इसमें किसी को कोई doubt नहीं कोई doubt नहीं ठीक है अब क्या करेंगे अब ध्यान देना यहां पर हम समीकरण 1 और 2 से हल करेंगे आगे next step यहां से ध्यान देना ठीक है समीकरण 1 प्लस समीकरण 2 दोनों equation को जोड़ देंगे जो equation हमें find हुए हैं यहां पर यह पहला दूसरा तो पहला a प्लस b बराबर 60 है दूसरा a माइनस b बराबर 30 है तो यह जूड़ जाएगा दोनों प्लस माइनस अला गलग चिन्हें कट जाएगा यह दोनों जूड़ के 90 हो जाएगा a कमान 45 आएगा आप कोई छोटे बच्चा तो हो नहीं आपको पता है जब दो उधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा 45 इस तरह से आप क्या करोगे a कमान किसी भी equation में रख दीजिए b कमान निकाल लीजिए ठीक है लिख दे नीचे question हटा देते हैं लिखिए a कमान समी करण एक में रखने पर a कमान समी करण एक में रखने पर ठीक है तो समी करण एक है a plus b equal 60 done तो भाई यह 45 प्लस यह b और बराबर 60 तो यहां पर b बराबर आएगा 60 minus 45 यानि b कमान कितना आएगा 15 इसमें किसी को कोई परसानी नहीं न ठीक है तो यह आपका a और b दोनों मान आ गया इतना ही पूछा था आप अलग नीचे लिख देंगी जहां जगा होगी आता है कोण a बराबर 45 और कोण b बराबर 15 और देखो a कमान b से बड़ा भी है है न यही पूछा था यह आपका third question क कमपलीट हल हो गया अगर किसी को कोई डाउट है तो बताइए जल्दी से वीडियो को रोंकिया और लिखिये स्क्रीन साड़ लीजिए अगले सवाल पर आगे बढ़ेंगे उसके पहले आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें पी बियार स्टडी को तुरं सब्सक्राइ कमेंट पड़ूंगा पंकत जीत कमेंट मरा रहा है मोहित प्रियम सुधान्सू रगुवीर अनुपरिया पटेल महेस और कौन भाई गौरो अंजली परजापती सबके कमेंट सारे कुछ बच्चे कहेंगे मेरा नाम है नहीं ले रहें पई देखो सबका नाम नहीं ले सकते बहुत बच्चे है ना चले अगला नेक्ट कोईस्टन देखे फोर नंबर अगला कोईस्टन दिखा यह अगला प्रशन आपके सामने आ चुका है स्क्रीन देखिए ध्यान से देखिए उदर साइड दिख रहा है ना कहरा बताईए निमलिखित में से कौन-कौन सत्य है और क ओके एक्सरसाइज 8.2 क्लाफ 10 का अंसियाटी में था पढ़ रहे हो कुश्टन नंबर 4 है ठीक है इनका पहला इस्टेटमेंट जो है जिसे हमें ट्रू या फाल्स लगाना है वो क्या है मैं यहां पर लिखता हूं यह है कि साइन ए प्लस बी इक्वल है यह साइन ए प्लस सा साइन बी के यह कहरा कि यह स्टेटमेंट सही है या गलत है कि साइन ए प्लस भी यह साइन ए प्लस साइन भी दोनों अलग अलग कर देंगे तो क्या यह साही है बताना है नहीं आप इसके आगे लिखोगे फाल्स यह साही नहीं है यह साही क्यों नहीं है कहरा इसको डिसक्रा इसका रीजन देखिए नीचे यहां पर हम इसको डिस्क्राइब करेंगे हम लिख लेंगे माना इंग्लिस वाले लिखेंगे लेट्स है लेट्स क्या लेट्स करेंगे भई आप यहां पर दोनों एंगल का बैलू मान लीजिए कुछ भी मान लेते हैं कि A equal 30 है कुछ भी मान लो B equal मान लिए मैंने कि 60 है चलिए मान लीजिए मान के इनको हम एक बार हल करने की कोशिज करेंगे तो यह sign यह 30 plus 60 equal sign 30 plus यह sign 60 ठीक है समझने की कोशिज करना अगर यह दोनों बराबर हो जाएंगे तो यह statement सही हो जाता लेकिन यह बराबर नहीं होगा यह sign 90 हो जाएगा sign 30 कमान एक बटा दो और sign 60 कमान अंडरूट 3 बटा दो sign 90 भाई sign 0 का 0 होता sign 90 कमान 1 होगा और यह आपका 1 plus अंडरूट 3 बटा 2 होगा आप बताओ क्या यह दोनों equal हैं एक दूसरे के कभी भी यह दूसरे के equal नहीं हो सकते हैं यह statement false है कोई भी दूसरा एंगल आप ले सकते हो मैंने 360 लिया आप कुछ भी मान सकते हो इस तरह से प्रूब होता है कि यह जो statement दिया यह wrong wrong नहीं sorry false है प्रूया फाल्स सांटना ना इसमें सही सत्य आसत्य हिंदी वाला लिखेगा आसत्य है ठीक है हिंदी में लिखेंगे क्या है भाई यह असत्य है यह सत्य नहीं है अगले प्रस्न की तरफ आगे बढ़ते हैं देखिए four number में चार पांच पार्ट है इसके दूसरे पार्ट की तरफ आगे बढ़िए क्या है भाई ध्यान दो और मुझे बताओ क्या लिखा है इसका second बताइए क्या ऐसा होता है क्या अगर थीटा में व्रिद्धी होती है तो क्या साइन थीटा का मान बढ़ जाता है चलिए देखते हैं दूसरा statement कह रहा है कि थीटा में अगर बृद्धी होती है तो क्या साइन थीटा बढ़ जाता है देखिए मैं बताता हूं जैसे मालो कि साइन थीटा कह रहा है ये बढ़ जायेगा यदि इसमें थीटा बढ़ता है ये बोल रहा है ये कि ऐसा हो जाता है हाँ आप लिखोगे ट्रू ये सही है ऐसा होता है सत्य है क्यों देखिए मैं बताता हूं जब थीटा का मान बढ़ता है तो साइन थीटा का मान अपने आप बढ़ जाता है इसका कारण और दोचान निवारन में दिखा देता हूं द्यान दिखिये जैसे आपने देखा होगा क्या देखा है। सबिशंदेखते साइन जीरो कमान क्या होता है कि आंग जीरो कमान जिरो होता हैना होता है अगर बात करूं सारे सी कि पामीन जुरे सुझ यह बताओ कि यह 41810 तो ना यह वहना जीरो से बड़ा है ना यह यह न이지ने जब 100 था तो इस कमाने साइन जिरो ता साइन एक 30 हुआ तह इसका मान एक बटा दो हो गया यह निससे क्या हो बड़ा हो गया ना हो गया ना अब अगर हम साइन 45 दिखाएंगे तो अंडरूट में रहेगा तुम कम समझ पाओगे कम समझ भाओगे साइन 60 भी अंडरूट में इसलिए साइन 60 कभी जांपल हम नहीं देंगे हम मानते हैं कि साइन 90 कर दिए क्योंकि हमें आपको सिद्ध करके दिखाना है तो बहिए साइन 90 का मान 1 होता बाबू क्या होता है समझो थीटा पहले 0 था फिर थीटा 30 हुआ और फिर 90 हुआ और मान क्या हुए मान पहले जीरो था फिर एक बटा दो हुआ एक बटा दो का मतलब होता आधा आधा और फिर एक हो गया नहीं बढ़ा नहीं जीरो था फिर आधा हुआ फिर एक हो गया बढ़रा दिर दिर नहीं हम कह सकते हैं कि जब थीटा बढ़ेगा तो साइन थी कि आइंडैंग त्विद्धी में उपने कमी लिए अधिन के रखो ने साथ में सभाइवगत थीटा होने के साथ में कुछ थीटा में थीटा में भी वृद्धी होती है बताना है सोची ज़र्थ साइब फार लाम करीए कि ठीक है यह गलत है यह गलत है पूरी तरह से क्या लिखोगे तीसरा वाले में ये फाल्स है थीक है ये करए captiv नहीं है कैसेरा थीटा में वृध्धी के साथ our थीटा कमान भी बढ़ता है नहीं कहा थीटा कमान घरणता है बढ़ता नहीं नhews कॉस्ष जीरो कमान आपको पता है क्या होता वह तहसे हैं हो इस साइन 거지 कमान जीरो होता, 03 रिखते न सवाय तो फिल रहल यह तो अनुड में चिंद रूलशल में परते हैं को अनुड मान लीते हैं हैं थीटा कमान बढ़ा दिया 20 कर लिया तो पह यह कॉस तो साथ होगया तो ईह दो 2 आप इहिं कंपेर कर लो कि जब Si 0 कि साइद नहीं क्या जब कास 0 था तो इसका मान 1 था और जब कास बढ़ गẻ जिरो से क्या हुआ ऑई कॉंड जिरो था तो मान 1 था अब कॉंड 60 हो गया मान 2 हो गया घटरहें और जब कास 90 पे जाते हैं 90 तो इसका मान 0 हो जाता है यानि कौर तो बढ़ रहा है देखो थीटा बढ़ रहा है जीरो था फिर 60 हो गया फिर 90 हो गया लेकिन थीटा बढ़ने के साथ साथ कॉस थीटा का मान घड़ता जा रहा है ये घड़ता की नहीं पहले वन था फिर आधा हुआ फिर जीरो हो गया तो ये गलत है इसलिए क्योंकि थीटा बढ़ने के बाद साथ में साइन थीटा बढ़ता है लेकिन कॉस थीटा घड़ता है कॉस होता है यह भाईया कौन बता दिया ऐसा नियम हां किया ऐसा होता है का कभी मुझे तो नहीं लगता कैसा होता है कि होता है भाई सोच के बताओ आप लोग कितने लोग बोल रहें कि ऐसा होता है थीटा के सभी मानों पर साइन थीटा कॉस थीटा बराबर होता है कितने लोग बो हम मान लेते कि चलो एक दिन के लिए सेर भी जंगल कराजा बन जाता है लेकिन काओ कि जंगल कराजा और भेडिया बराबर हो जाए तो ऐसा नहीं हो सकता है देखिए साइन थीटा और कास थीटा ये दोनों सभी मान के लिए बराबर नहीं होंगे एक उधारन ले लो sine 30s और cause 30s हमने थीटा कमान दोनों पे 30 रखा तो sine 30 कमान एक बटा दो होता है cause 30 कमान अंडरूर तीन बटा दो होता है ये कुदी बराबर नहीं है कोई भी दूसरा मान रख लीजी आप में शिर्फ 45 इतालिस दोनों बराबर होता बस साइन 45 काश 45 पे दोने एकक्वल हो Republic 44 में वाकि किदि आपकों पर में किसी पर शुटा हो अंधो ऐतील है तो यह आपका हो गया इसके अलामा एक और बेचा है यह लाफ यह कहा pirates कि एकक्ल 0 पर कउट कड़ परिभासित नहीं है इसका मतलब यह है कि अगर एक मान जीरो रखेंगे तो कड़ कम परिभासित नहीं है का मतलब अनंत आएगा क्या ऐसा है देखे बताता हूं आपको पता है साथियों कि काट एक मतलब 0 यह निकाट 0 क्या होता है बाई सीरी सिमान आपको पता है 10-0 क्या होता है 10-0 क्या होता है सोचो 10-0 क्या होता वास्तों में क्या होता दिखा रहा हूं कुछ नटाओ देखो बताता हूं 10-0 क्या होता है 10 0 जो है वह sign 0 का also set 0 का भाग मिलाकर होता है इसे निकालने है पी आर पीकर सब्सक्राइड है नख़ले को झालता है या यि स सब्सक्राइड अपन्र बोलता है क्में दो जिए या उलेट जाएगा यई हम कह सकते हैं कि याला क्या है ट्रू है यानि यह पर कॉर्टे जो है वो परिभासित नहीं है समझ में है ना कोई डाउट है तो बता दीजी बिल्कुल भी आप टेंसन मतले ना इस तरह से आपका कुश्चन नंबर थाड और फोर दोनों हो चुका है साथियों इतना यह नहीं हुआ है इसी के साथ हमें यह परसनावली भी खताम हो गई 8.2 आपका इंड हो गया 8.3 आप प बिहार बोर्ड हो यंपी बोर्ड हो तुमारा कोई भी बोर्ड हो साथियों निके में भी लागू होगा उन सब के लिए संजीवनी है ठिक है कुछ भी डाउट नहीं संकोच कमेंट कर यह बताया जाएगा वाटसाप पे कोई सवाल नहीं बताया जाता बाबू माफी चाहते भी mathematics का पूरा course ले सकते हैं और PBR study app में हम एक परिच्छा उपयोगी महत्रपूर compact course भी ला रहे हैं आप चाहें तो उसको जा करके जुआइन कर सकते हैं app में ठीक है अगर इस course से संबंधित को इंक्वारी है compact course वाले से 94 पचपन ये 63 38 37 इस पर आप हमें मैसेज कर सकते हैं ठीक है यह लिख करके IMP 10th 2022 ठीक है IMP मतलब important question 10th 2022 आपको वह समागरी उपलब्द कराई जाएगी जानकारी बताई जाएगी बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को मिलते हैं अगली क्लास में क्लास को सेयर जरू करना ठीक है